जोहार, जय Mulnivasi, मैं संकेत और आप देख रहे हैं MNTv. व्हाट्सएप ने 5 जनवरी को अपनी टर्म्स ऑफ सर्विसेज और प्राइवेसी पॉलिसी को अपडेट किया और यूजर्स को इस बदलाव के बारे में बताने के लिए इन ऐप नोटिफिकेशन भेजना शुरू कर दिया। नई टर्म्स और प्राइवेसी पॉलिसी 8 फरवरी 2021 को लागू हो जाएगी। इसके बारे में कुछ दिनों से विवाद चल रहा है। इससे जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण सवालों पर आज हम आपसे चर्चा करने वाले हैं, जिसमें से सबसे पहला सवाल है कि व्हाट्सएप क्या डेटा कलेक्ट करता है और उसे कब कलेक्ट किया जाता है। जवाब है कि जिन बदलावों के बारे में कंपनी ने जानकारी दी है उसमें यूजर से कलेक्ट किए जाने वाला डेटा भी मौजूद है। इस डेटा में अकाउंट की जानकारी, एड्रेस बुक की जानकारी, स्टेटस की जानकारी, ट्रांजैक्शन और payment data, customer support communication और कुछ परिस्थितियों में मैसेज भी होते हैं। कंपनी के मुताबिक मैसेज सिर्फ आपके डिवाइस पर स्टोर होते हैं, न कि कंपनी के सर्वर पर। अब दूसरा सवाल, व्हाट्सएप किस तरह के ट्रांजैक्शन और पेमेंट डेटा कलेक्ट करता है? इसका जवाब यह है कि अगर आप Facebook के स्वामित्व वाली कोई पेमेंट सर्विस या फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन करने वाली सर्विस इस्तेमाल करते हैं तो कंपनी कुछ अतिरिक्त डेटा कलेक्ट करती है। इसमें आपके पेमेंट अकाउंट और ट्रांजैक्शन की जानकारी होती है। पेमेंट अकाउंट और ट्रांजैक्शन की जानकारी वो सूचना होती है जो किसी ट्रांजैक्शन को पूरा करने के लिए जरूरी होती है, जैसे कि पेमेंट मेथड, शिपिंग डिटेल और ट्रांजैक्शन अमाउंट। तीसरा सवाल, क्या व्हाट्सएप मैसेज का भी डेटा कलेक्ट करता है? कंपनी के मुताबिक कुछ परिस्थितियों में व्हाट्सएप आपके मैसेज स्टोर करता है, जिसमें पहले है डिलीवर नहीं होने वाले मैसेज। अगर कोई मैसेज तुरंत डिलीवर नहीं होता है तो व्हाट्सएप उसे अपने सर्वर पर इनक्रिप्टेड फॉर्म में 30 दिनों तक रखता है और डिलीवर करने की कोशिश करता है। अगर मैसेज 30 दिन बाद भी डिलीवर नहीं होता है तो मैसेज डिलीट कर दिया जाता है। दूसरी परिस्थिति यह है कि मीडिया फॉरवर्डिंग। जब कोई यूजर एक मैसेज में मीडिया फॉरवर्ड करता है, यानी कोई इमेज, वीडियो या टेक्स्ट मैसेज भेजता है, तो व्हाट्सएप उस मीडिया को अस्थायी तौर पर इनक्रिप्टेड फॉर्म में अपने सर्वर पर स्टोर कर लेता है, ताकि एडिशनल फॉरवर्ड में आसानी हो, आसानी हो सके और आसानी से वो मैसेज दूसरी बार फॉरवर्ड किया जा सके। चौथा सवाल, नई व्हाट्सएप प्राइवेसी पॉलिसी में और किस तरह का डेटा कलेक्ट किया जाएगा? इसका जवाब यह है कि इसमें ऑटोमेटिकली कलेक्टेड इंफॉर्मेशन भी है, जिसमें यूजेस और लॉग इंफॉर्मेशन, डिवाइस और कनेक्शन डेटा, लोकेशन और कुकीज शामिल है। पांचवा सवाल यह है कि क्या व्हाट्सएप, क्या व्हाट्सएप यूजर डेटा को बाकी Facebook कंपनियों के साथ शेयर करता है?
व्हाट्सएप की नई टर्म्स और प्राइवेसी पॉलिसी के मुताबिक कंपनी कुछ खास जानकारी दूसरी Facebook कंपनियों के साथ शेयर कर पाएगी और उनसे ले पाएगी। इसमें इस प्रकार की जानकारी शामिल है। अकाउंट अकाउंट रजिस्ट्रेशन इंफॉर्मेशन, जैसे कि आपका phone number, transaction data, service से जुड़ी जानकारी, प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करते हुए यूजर एक दूसरे से कैसे इंटरैक्ट करते हैं, मोबाइल डिवाइस इंफॉर्मेशन और यूजर का आईपी एड्रेस। ये कोई नई बात नहीं है कि Social Media platforms के जरिए आपका डेटा, आपके डेटा को दूसरी कोई कंपनी या प्लेटफॉर्म उपयोग में लाएगा। इसके पहले गूगल और Facebook को उनके यूजर्स का डेटा तीसरी कंपनी को देने का आरोप हो चुका है। अमेरिका के जिस चुनाव में डोनाल्ड ट्रंप की जीत हुई थी, उस चुनाव के लिए कैम्ब्रिज एनालिटिका नाम की कंपनी को गूगल व Facebook ने उनके यूजर्स की संवेदनशील जानकारी देने का आरोप हुआ था, जिसके लिए उनकी टेस्टमनी भी हुई थी। लेकिन इस बार तो व्हाट्सएप ने अपनी पॉलिसी में ही बदलाव करके खुलेआम लगभग अपने 35 करोड़ यूजर्स का संवेदनशील डेटा साझा करने का फैसला किया है और जो भी उनकी इस पॉलिसी का स्वीकार नहीं करेगा उसे व्हाट्सएप को अपने डिवाइस से डिलीट करने के अलावा कोई विकल्प नहीं होगा। यानी अगर आपको 8 फरवरी के बाद भी व्हाट्सएप का उपयोग करना है तो आपको अपनी प्राइवेसी को लेकर समझौता करना होगा और अपनी संवेदनशील जानकारी दूसरों को इस्तेमाल करने की इजाजत देनी होगी। क्या आप ऐसा करने के लिए तैयार हैं?